अब जरा ध्यान देना कि सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या होता है कि पोजीशंस ऑफ लेटर, दो चीज बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो आपके लगभग कहाँ कहाँ काम आता है, मैं आपको बता, बता दूंगा, ठीक है। तो पहला जो होता है वो हमारा पोजीशंस ऑफ लेटर होता है, है ना, पोजीशंस ऑफ लेटर होता है। और दूसरा जो हमारा होता है वो अपोजिट आपका क्या होता है भाई, अपोजिट आपका लेटर होता है, ठीक है। तो अगर पोजीशंस ऑफ लेटर के बारे में बात करें तो ए का पोजीशन कितना है, डी का पोजीशन कितना हो जाएगा, जे का पोजीशन कितना होगा, क्यू का पोजीशन कितना होगा, ये आपको याद करना पड़ेगा। तो याद करने का सबसे बेहतरीन तरीका है कि ए से लेके जेड तक का टोटल नंबर आप यहाँ पे लिख लो और लिखने के बाद आप क्या करो कि अपना नाम लिखो, बहुत ढेर सारा नाम लिखो, और नाम लिखने के बाद आप उस पर एक से दो बार प्रैक्टिस करोगे तो याद हो जाएगा, ठीक है। जैसे मेरा नाम कुणाल गुरु है तो के का पोजीशन 11 होता है, यू का 21 होता है, एन का 14 होता है, ए का 1 होता है, एल का 12 होता है, ठीक है। जी का 7 होगा, यू 21, आर 18 होगा और यू 21 हो जाएगा। तो ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। दूसरा अगर हम लोग बात करें, दूसरा अगर हम लोग बात करें तो आप इजोटी के हिसाब से भी याद कर सकते हैं। इजोटी कोई फॉर्मूला नहीं है आपका, इजोटी कोई आपका फॉर्मूला नहीं है, ये सिर्फ 5 का पहारा है, 5 का टेबल है। देखो 5, 10, 15, 20 और ये 25 हो जाएगा, ठीक है। तो ये 5, 10, 15, 20, 25 आपका हो जाएगा। तो 5 का टेबल है, 25 से आगे तो जा नहीं सकता है। तो इजोटी को हम लोग इस तरीके से याद कर सकते हैं। एक पहला मेथड कि आप यहाँ से लिख के याद कर सकते हो, दूसरा अपना नाम लिखो, किसी का नाम लिखो और 10-15 मिनट प्रैक्टिस कर लोगे तो ये आपको याद हो जाएगा। तीसरा इजोटी जो होगा आपका, ये टोटली आपको यहाँ पर भी इस हिसाब से याद हो जाएगा। लेकिन बात करें अपोजिट लेटर के बारे में, तो अपोजिट लेटर का एक छोटा सा सेंटेंस आता है, है ना, लव ऑफ बाई सट G, S H I R T और जी, ठीक है। आज मन पी के सी एक्स डी डब्ल्यू और जे क्यू होता है। तो ये एक छोटा सा सेंटेंस है। अब इसमें क्या खासियत है भाई, तो जितने भी आपके अपोजिट लेटर हैं वो एक दूसरे के इमीडिएट नेबर हैं, मतलब निकटतम पड़ोसी हो जाने वाले हैं, निकटतम पड़ोसी हो जाने वाले हैं। तुम यहाँ देखोगे अगर बात करोगे तो एल का उल्टा ओ हो जाएगा, बी का उल्टा ई हो जाएगा, यू का उल्टा एफ हो जाएगा, बी का उल्टा वाई हो जाएगा, एस का उल्टा एच है, आई का उल्टा आर है, टी का उल्टा जी है, ए का उल्टा जेड है, एम का उल्टा एन है, पी के है, सी एक्स डी डब्ल्यू और जे क्यू। ये सारा का सारा अपोजिट लेटर आपको यहाँ पे मिल जाने वाला है। क्लियर है, यहाँ तक कोई परेशानी नहीं है। अब एक चीज छोटा सा होता है क्या है कि sum of two opposite letter is always 27, मतलब दो उल्टे अक्षरों का योग जो हमारा होता है वो हमेशा हमारा कितना होगा भाई, 27 होगा। दो उल्टे अक्षरों का योग या फिर किसी भी दो अक्षरों के पोजीशंस को आपस में जोड़ा जाए, उसके स्थान को आपस में जोड़ा जाए, तो वहां से हम लोग कह सकते हैं कि ये जो आपका चीज है वो आपका एक दूसरा जो आप जिसका स्थान जोड़ रहे हैं वो लेटर एक दूसरे के अपोजिट में है, ठीक है। जैसे अगर तुम देखोगे कि L plus O अगर इस दोनों को अगर जोड़ा जाए तो L का पोजीशन 12 होगा, इसका 15 होगा, ये 27 हो जाएगा, ठीक है। दूसरा अगर M plus N किया जाए भाई तो M का 13 होगा, N का 14 होगा, ये टोटली आपका कितना 27 हो जाएगा। P plus K किया जाए तो P 16 Kings 11 यहाँ करेंगे तो 27 होगा। मतलब किसी भी आप दो उल्टे अक्षरों का योग अगर आप ले लेते हो तो हमेशा कितना हो जाएगा, 27 हो जाएगा। इस बात का ख्याल तो रख ही लीजिएगा, इतना तो बहुत ज़्यादा तेज है ही आप लोग।